किसान भाईयो राम राम क्रशी खेती चेनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है किसान भाईयो क्या आप जानते हो आउले की खेती केसे की जाती है इसके लिए क्या क्या कौन सी जलवायू अच्छी है और कौन कौन सी किसमे और आउले के क्या क्या गुण है तो किसान भाईय इस वीडियो को आउले की पारे में जानकारी है इस वीडियो को आप अन्ते तक देखे करपिया वीडियो को लाइक और शियर करे और सब्सक्राइब करें किसान भाइयो आउला को आम तों पर भारती गुजवेरी और नेली के नाम से भी जाना जाता है इसे इसके ओशदिये गुनों के लिए भी जाना जाता है इसके फल विबिन दवाइया त्यार करने के लिए प्रियोग किये जाते है आउला से बनी दवाईयों में अनेमिया, डाइरिया, दातों में दर्द, बुखार और जक्मों का इलाज किया जाता है विबिन ने परकार के शेंपू, बालों में लगने वाला तेल, डाई, दातों का पाउडर और मुपर लगने वाली क्रीमे आउले से तयार की जाती है यह एक मुलाएम और बराबर शाकाओ वालवरक्षे जिसकी ओसत उचाए 8-18 मिटर होती है इसके फूल हरे पीले रंके होते हैं और ये दो किसमे के होते हैं नर फूल और मादा फूल इसके फल हलके पीले रंके होते हैं जिनका व्यास 1.3 से 1.6 सेंटी मिटर होता है भारत में उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश आउला के मुख्य उत्पाद के किसान भाईयों इसकी जलवाईयों के लिए ताफ मार्ची आली से अर्टाली डिग्री सेल्सियस और वर्षा होती है छे सो तीस से आर्ट सो एमें वर्षा की इस आउले के व्रख्ष के लिए जरूरी है किसान भाईयों इसकी मिट्टी के लिए इसकी मिट्ट सक्त होने की वज़े से इसे मिट्टी की हर किस्म में उगाए जा सकता है इसे हलकी तेजाबी और नमकीन और चूने वाली मिट्टी में उगाया जा सकता है अगर इसकी खेती बड़ा जल निकास वाली और उपजाओ दोम्र मिट्टी में की जाती है तो यह अच्छी पेदावार होती है किसान भाई यू अब मैं आपको इसकी प्रमक किसम और पेदावार के बारे में बता रहे हूँ इसकी तीन चार किसमे हैं जो अब हम लगा सकते हैं और इसके उत्पादन में व्रद्धी कर सकते हैं यह जल्दी पकने वाली किसमें जो कि मद्य अक्टूबर से मद्य नौम्बर में पक जाती है। एन ए टेन, फ्रांसीस, एन ए सेवन, कंचन, एन ए सिक्स, आधी ये प्रमुक किसमे हैं, जमीन की तैयारी, किसान भाईयों आउला की खेती के लिए अच्छी तरह से जोताई और जेविक मिट्टी की आउशकता होती है, मिट्टी को अच्छी तरह से भुरुबुरा करने के लिए बिज़ाई से पहले जमीन की जोताई करें, जेविक खात जैसे की रूडी की खात को मिट्टी में मिलाएं, फिर 15 एंटू 15 सेंटीमिटर आकार के 2.5 सेंटीमिटर गहरें नरसरी बेड तयार करें, किसान भाईयो, क्या आप जानते हैं आउला एक खेती के लिए कौन से मैना बिज़ाई का समय है, तो वह है जुलाई से सितंबर के मैने में, उदेपुर में इसकी खेती जनवरी से फरवरी मैने में भी की जाती है, फासला, मई जून के मैने में कलियो वाले पोदो को 4.5 इंटू 4.5 मीटर के फासले पर लगाए, बिजाए का धंग, कलियो वाले नए पोदो की पनेरी को मुख्य केत में लगाया जाता है, किसान भाईयो, अब मैं आपको बता रहे हूं कि बीज की मातरा कितली नहीं चाहिए, अच्छी पेदावार के लिए 200 ग्राम बीजो को प्रती एकड में प्रियोग करना चाहिए, बीज का उपचार, फसल को मिट्टी से पेदा होने वाली बिमारी और किडों से बचाने के ल नाइट्रोजन, फासपुरस, पोटास, खेद की तैयारी के लिए मिट्टी में 10 किलो रूडी की खाद अच्छी तरह मिला है, खेद में नाइट्रोजन 100 ग्राम, फासपुरस 50 ग्राम और पोटेश्यम 100 ग्राम प्रती पोदा डाले, यह खाद एक व्रक्ष के पोदे को डाल बाकी की मात्रा अगस्त के महिने में डाले, अब किसान भाईयों हमने बीच की मात्रा, इसका जलवायू, ताप मान सब पता कर लिया तो अब हम इसके खर्पतवार नियंतरन के बारे में बात करते हैं, खेद को नदीन मुक्त बनाने के लिए समय समय पर गुड़ाई करे, तरीका भी बहुत प्रबाव शाली है, अब किसान भाईयों इसकी सिचाई के बारे में जानते हैं, गर्मियों में सिचाई 15 दिनों के फासले पर करें, और सद्यों में अक्टूबर 9 दिसंबर के मैने में हर रोज चपला सिचाई द्वारा 25 से 30 लीटर परती वरक्ष डाले, इस प्रकार किसान भाईयों हमने जाना है कि आउले की खेती, उसकी जलवायू, तापमान और उसकी किसमे और आउले की गुण क्या है, अब मैं किसान भाईयों अगले वीडियो में आपको बताएंगी कि आउला की आईरवेदी क्या क्या गुण है, तन्यवाद किसान भाई योक्रपिया वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और सब्सक्राइब करें